Welcome to Student Pedia St Xavier's College Ranchi. Admission process में काफ़ी लोगों को दिक्कत हो रही है यहाँ पर और क्लियर नहीं कि किस तरह से एडमिशन मिलेगा। पहले की प्रोसेस बताएँ तो काफ़ी ईजी होता था, यहाँ पर ऑनलाइन लिंक दी जाती थी, आप लॉगिन करते थे, वहाँ पर जाकर डॉक्यूमेंट अपलोड करते थे, वेरीफाई होने के बाद पेमेंट लिंक आता था, आप पेमेंट करते थे, एडमिशन हो गई। अब क्या प्रोसेस है वो बताऊँगा, आप ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को। और अभी भी काफ़ी लोग जो है वो नहीं जान पाए हैं, तो यहाँ पर सिंपल है। सबसे पहले जो है फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट में आप चले जाएं। यहाँ पर जाने के बाद जो है आपको यहाँ पर क्लिक करना है किस पे, ऑनलाइन एडमिशन लिंक पे। अब ऑनलाइन एडमिशन लिंक पे जाएंगे तो ये देखिए ओनली फॉर यहाँ पर सेलेक्टेड कैंडिडेट्स आपको देखने को मिल रहा होगा। इसमें आपको जो है डिटेल देने हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर chancellor portal form number, name जो आपकी सर्टिफिकेट में है, ईमेल आप जो है आप जो दीजिएगा जो एक्टिव होगा क्योंकि मेल आपके पास आएगी, mobile number, applying for which course, और यहाँ पर अपलोड कलर फोटो आपको करना है और पासवर्ड आपको रिक्रिएट करना है। अब यहाँ पर लॉगिन करेंगे आप, ठीक है, आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद जो है यहाँ पर चांसल पोर्टल का ओपन होगा। यहाँ पर कोई भी रोल नहीं है इसका, जो है आपको बता दूं, जाकर लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि पेमेंट हो रहा है या नहीं, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं आएगा। अब इसके बाद का क्या प्रोसेस है वो मैं आपको बताता हूँ। और यहाँ पर जो है स्टूडेंट ने मुझे दिया है मेल, और यहाँ पर जो है उसके जो है आपको मेल से मैं दिखा दूंगा यहाँ पर क्या प्रोसेस है और पिक्चर जो है दिखा दूंगा, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा। ये आपने काम कर लिया, सेलेक्टेड कैंडिडेट वाला फॉर्म पहले फिलअप कर लिया आपने। उसके बाद क्या होगा, यहाँ पर आप करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको चांसल पोर्टल का साइट यहाँ पर दिखाएगा st Xavier वाला, जहाँ पर आपको यहाँ पर print application form, print admit card, pending application, print pending fee payment. तो इसमें जो है कोई भी आपका यहाँ पर रोल नहीं है। यहाँ पर जो है आपको कुछ भी शो नहीं करने वाला क्योंकि आपने प्रोसेस ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया, या एप्लीकेशन फॉर्म के टाइम का है। और यहाँ पर जो है इसका रोल कुछ भी नहीं था, ठीक है। तो ये जो है यहाँ से आपको काम नहीं करना। अब डॉक्यूमेंट वगैरह कहाँ अपलोड करनी है वो आपको बता रहा हूँ मैं। जो वहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया उसके बेसिस पे आपको यहाँ पर जो है मेल आएगा st Xavier college की तरफ से। अब st Xavier college की तरफ से मेल आएगा जहाँ पर आपको बताया जाएगा कि आपका कोड जो है इतना है और आपका सिलेक्शन किस कोर्स में हुआ है। और उसके बाद जो है आपको proceed for the online admission process का यहाँ पर आपको लिंक देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मेल अगर आपने एक्टिव दी है तो याद रखें मेल देखिएगा जाकर। ईमेल अगर आपके पास नहीं आया, मेल नहीं आया सेम डे, तो आप जो है जाकर यहाँ पर जो है क्वेरी कर सकते हैं st Xavier college पे, या फिर से आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मेल आएगा। अब मेल पे यहाँ पर जाएंगे आप तो यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट वगैरह की आपको लिस्ट आएगी, यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा, उसके बाद पेमेंट के लिए आपको पेमेंट देना होगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। इस तरह से जो है यहाँ पर अंडरटेक यहाँ, यहाँ पर जो है आपको चेक करनी है, चेक लिस्ट है ये, जो जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे टिक कर दीजिएगा सिंपली, और यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर लीजिएगा। फाइल पाँच एम बी से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए।
अपलोड करेंगे, उसके बाद स्कैन होगा। पेमेंट के लिए वो कई बार लिंक भेजते हैं कि आप जो है पेमेंट कीजिए, तो मेल भी आ सकता है या आपको साइट पे ही देखने को मिल जाएगा। अब जो है पेमेंट आप वहाँ पर करेंगे और पेमेंट होने के बाद जो है आपका यहाँ पर जो है क्या होगा, तो आपका यहाँ पर जो है एडमिशन सक्सेसफुल हो जाएगा। वो पेमेंट रिसिप्ट आप रख लीजिएगा, उसे डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद आपका यहाँ पर एडमिशन प्रोसीजर कंप्लीट हो गया। फिजिकल वेरिफिकेशन बाद में होती है, फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए ऑफिशियल डेट आ जाएगी, तो उसके लिए आपको चिंता नहीं करनी। यहाँ कुछ दिनों के बाद क्लास स्टार्ट होंगे तो आप क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। उससे पहले आपका जो है ओरिएंटेशन प्रोग्राम होगा, ओरिएंटेशन आप जो है अटेंड करेंगे, फिर क्लास आप ज्वाइन कीजिए। फिर फिजिकल वेरिफिकेशन बाद में जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड करें उसे फिजिकली वेरीफाई करते हैं कि डॉक्यूमेंट सही है या नहीं। तो यही सिंपल प्रोसेस है जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो है मुझे आईडी चाहिए थी किसी की, तभी आपको बता पाता, और आईडी मिल पाना मुश्किल होती है, ठीक है। किसी की भी जो है स्टूडेंट की आईडी मैं शो नहीं कर सकता, तो यहाँ पर आईडी मुझे मिली तो मैं आपको बता दिया कि यहाँ ये प्रोसेस रहने वाला है। होप आपको समझ में आ गया। अभी तक जिन्होंने नहीं करा admission process या कंफ्यूज है तो ये आप वीडियो देख लीजिए, होप आपको आइडिया होगा। Thanks for watching, best of luck.